हलो ग्लास आज हम लोग numerical लगाएंगे centroid method पे जिसमें क्या होगा कि एक section है जिसमें एक body है जिसमें कोई एक part जो है वो काट के निकाल दिया गया है इसको punch करके body से निकाल दिया गया है और उसके बाद भी हम को चाहिए कि center of centroid हो वो उसी position पे हो तो इसमें यह पूछा है कि फिर पता चलेगा कि कि किस तरीका का question है इसी तरीके के question जो है वो semester exam में भी आते हैं कि कि सब्से पहले question को देखते हैं question है question है and I saw triangle and I saw this triangle triangle is to be cut is to be cut from an edge of a square from an edge of a square take a square plate of side of side one meter such that such that the remaining part of the plate the remaining part of the plate remains in equilibrium remains in equilibrium remains in equilibrium in any position when when suspended from the apex from the apex of the triangle of the triangle calculate the area of the triangle of the triangle of the triangle to be removed and remove and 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 कि क्या कह रहा है कि एक आई सुस्लेस ट्राइंगल को एक स्कॉायर प्लेट से काट के निकाल दिया गया है इसके बाद क्या किया ऐसा इस तरीके से काट गया है आड़ इस तरीके से काट के निकाला गया है कि अगर को पता करना है कि जो अगर के हैं करते हैं कि एक स्कॉायर प्लेट एक स्कॉायर प्लेट है जिसका साइड जो है कि एक मीटर और भी एक मीटर इसमें से ट्रेंगल जो है वो काट के निकाल दिये गहां जो इसका रहा है इस ट्रेंगल इस टुबिकर्ट फॉम देज अब डिस और इसकार्पेट एज से काट के निकाल दिया और इस एपक्स से हम इसको सब्सक्राइब तो हम क्या करते हैं कि इसको एक्सिस माल लेते हैं यह वाई एक्सिस यह ओपॉइंट यह एक्स एक्सिस हम क्या करते हैं कि इसको a माल लेते हैं कि इसको B माल लेते हैं, इसको C माल लेते हैं और इसको D माल लेते हैं। जो Solid पार्ट है वो यह है। विठे हैं जो sated part है वह solid है और जो सेड़ पार्ट नहीं है उसी को कार्ट के निकाल दिया गया कॉ findet extract यह solid part बचा हुआ है और इसको निकाल दिया गया और क्या रहा है कि माल लेते हैं यह एच डिस्टेंस है जो एपेक्स है वो एसे एच डिस्टेंस पे लाई करता है कि पेस्तेंगल का बेस बिन मीटर ही और इसको करने की कुशिस करतें हैं थिक है है और जब घ्रेट कर की क्या रहा है तो हम सबस्क्राइंगल को हम क्या कर रहे हैं कि एरिया और रिक्टैंगल को एरिया और को है हम बोल रहे हैं एवन तो एवन कितना होगा एक मीटर इन्टू एक मीटर आएगा वन मीटर स्कॉयर तो इसका एक्स वन कितना एगा घाया से कितना है आगा अगर यह लाइन है तो इसका एक्स डिसका सेंट्रोड दिया वह कितना है और फाइब जिरो कॉंट फाइफ चिंग और वाई कितना है कि एब शट्रीब्न कितना है का गया अ मैं प्रिद्ट में कितना एगा यह टोटल एक मिटर का है तो वाइव इसके हम पर होगा ठीक है अब या तो हमको एरिया निकालने से मतलब है ठीक है तो हम खह रहें एरिया ऑफ ट्राइंगल का एरिया जो है उसको मान रहे हैं एक तू के लिए क्या लिखेंगे एक वाल टू हाफ बेस इंटू हाइड वह कितना होगा हाफ बेस कितना है एक मीटर और हाइड कितना है एच तो है तो यह एरिया कितना है है एच बाइट टू ट्रीक है एक टू कितना है गाइगा वन टिवाइद बाइट टू इकवल टू जीरो पोइंट वाइगा और वाइट टू कितना पाइगा वन टिवाइद बाइड दू न आ और खोडिकर कितना है गाळा बेस से एच भाई त्री डेसी ह। एच भाई ठीश उपर लिखेंगे हम एच डिवाइड बाई थ्री हम क्या माने हैं इसको इसके हाइड को अगर हम एच मान रहे हैं तो बेस में अग्ड होगा वाई कॉधिनेट वो कितना होगा है 3 ठीक है अब हमको यह एच फाइंड आउट करना है तो एच फाइंड आउट करने के लिए हम क्या कर सकते हैं उडिष इंगत तो ऊध्र अब 0 है कर क्योंकी हम highest ऐच ओंड और हम देख हम वो हम इसमें से काटके निकाल दिए तो वो क्या माइनस अबल만 स्वेन्ट क्योंकि हम इसको विडियूरू करने इसमेंसे तो जो area होगा इसका कितना होगा minus h by 2 ठीक है और हाइड जो है वो कितना है तो य 1 कोईडिनेट कितना होगा h y 3 तो अब हम यहां से लिखें तो क्या लिखेंगे एरिया कितना है a1 1 into y1 कितना है 0.5 minus area कितना है minus hy2 ठीक है और y2 कितना है 1 into hy3 divided by a1 का area 1 minus a2 का area कितना है minus hy2 तो यहां से हम लिख सकते हैं इसको सॉल करके लिख रहे हैं सिंप्लिफाइब कर लें तो 1 divided by 6 यहाएगा 0.167 है एच स्कॉर डिवाइड बाई जीरो पोइंट है जो दो यहाएज वन माइनस जीरो पोइंट 5th ठीक है अब क्वेस्ट्टन में क्या कहा गया है कि इस तरीके से कट किया गया है तरी में इंग पार्ट अफर्ट अफर्ट इंग भीड्या वन सब्सक्राइब कर रहें यानि इसका वाइब अच्छा यह एक वीविवियम में कब होगा जब इस जो रिमेनिंग पार्ट है उसका संट्रोड जो है वह ट्रैंगल के से हैं यानरी इस ओर मत्रव कहा है वाइनधर तब करेगा से जो हम इसीपे किलिब्लियम में आए जब वह एक्विलिवियम में आएगा यानि यह पॉनिये ञांके जो जो सेंट्रेयृट का वाइ-coordinate है वो हो दाएगा यहां से हम क्या दिख सकते हैं एद इक्वर टू 0.5-0.167 में एद स्वाइड लैड़ बाई 1-0.5 ह आप हम इसको इसको जॉप करेंगे तो हमको यहां से ह镜 का एक वेल्इू आएगा सि fired आप हम इसको यहां से तो क्या आएगा है एक एक वैल्यू आएगा क्या है दिखते हैं इसको क्रॉस मुल्टिप्लाइब कर दें तो क्या हैगा एक इसको यहां ले जाके मुल्टिप्लाइब कर दिये तो क्या हैगा अब इसको सिंप्लिफाइब करके इकोल टू लिखें तो क्या लिखेंगे इसको उधर ले जाएंगे इस पाइट उधर ले तो वह पॉजिटिव में हो जाएगा जीरो पॉइंट पॉइंट फाइफ माइनस पॉइंट 1 गिजी रो पॉइंट 3 3 3 कि एक स्कॉायर कि ये पाइट और ये पाइट को सॉल ने के बाल फिर इसके बाद फिर एक को उधार ले गए माइनस एच और 0.5 पहले से उसने उधार एक इखेल पाइट प्वाई इकुल टु जीरो धर है यह हैं को एक एक्वेशन मिल गया अब इस 333, D का value माइनस 1, और C का value 0.5, यहां से H का एक value आ रहा है क्या, 2.369 meter और एक value आ रहा है, H equals to 0.633, 633 के ज़िए का 64 कर देता है, 1 meter, यानि H का जो है, वो 2 value आ रहा है, H का जो है, वो 2 value आ रहा है, एक value जो है, जब हम H equal to 2.369 होगा, तब जो है, वो Apex पे EQUILIBRIUM में होगा, अगर सस्पेंड करें उस remaining part को, तो Apex पे से वो EQUILIBRIUM में होगा, और जब H equal to 0.634 अगर होगा तब जो है वो remaining part जो है वो ट्रेंगल के Apex पे equilibrium में होगा तो हम अगर figure से देखें तो H जो है वो जो rectangle का side सॉरी जो square का side है वो एक मिल्टर का है ठीक है और triangle का height जो है वो 2.369 बताया रहा है मतलब कि जो यह Apex का मतलब कि triangle का जो Apex है वो जो है वो 2.369 मीटर जो है वो अपवर्ड है Y coordinate में तो यह क्या possible है क्या कि एक मीटर का height का या एक मीटर के side का square और उसमें जो triangle कट किया गया है उसका height जो है वो 2.369 हो ठीक है यह कभी possible नहीं है कि triangle का Apex जो है वो square के Apex मतलब square के से बाहर जा रहा हो तो यह value जो है वो applicable नहीं है वो acceptable नहीं है तो H का value जो है वो यह सही है क्योंकि point 364 जो है वो यह point जो है वो एक मीटर के अंदर ही आ रहा है तो यह Apex हो सकता है यह triangle का Apex हो सकता है क्यों क्योंकि यह square के square के plate के अंदर आ रहा है ठीक है यह बाहर नहीं आ रहा है ठीक है अब हम क्या करेंगे कि इसका area निकाले लिए ठीक है एडिया निकालने के लिए क्या करना होगा हाफ बेस इंटू हाइट है थाना है हाफ बेस इंटू हाइट रखेंगे तो सीधे हमको हमारा area मिल जाएगा तो सॉल करते हैं कि इसके आगे तो एडिया और ट्रैंगल क्या होगा एडिया ओफ ट्रैंगल है इक युद्ध तो हाफ बी इंटू है और हमको पता है कि हाफ बेस जहां को एक मीटर का है एक मीटर का है और हाइट जहां हम निकाले हैं कितना जीरो पॉइंट सिक्स थ्री फोर तो यहां से हमको एडिया मिल गया कितना वन इंटू पॉइंटू पॉइंट सिक्स्ट्री पॉर पॉइंट सिक्स्ट्री पॉर डिवाइद बाइटू ठीक है तो एडिया कितना मिल गया हमको इंगल का जो कट करना है जीरो पॉइंट त्री उन सेंवं य्मीडेड स्क्वार खिर हमको एडिया कि हमिल गया है जीरो पॉइंट ignoring इंट-स motivo जो एरिया होगा वह कितना होगा जीरो पॉइंट 317 मीटर स्क्वायर और यह एपेक्स का जो हाइट होगा वह कितना होगा जीरो पॉइंट 634 मीटर तो इस तरीके से इस ऐसे क्वेस्टिन को सॉल करते हैं अब इसी तरीके की नुमेरिकल जो है वह हो तक्ता है एक्जाम में भी आए तो इसे आप लोग प्रैक्टिस करिएगा और इस क्लास में इतना ही को सुखर हएं और धो वह कि प्रैसिश्ट जो हों जोगा है पहले क्या निकाले हम एक बलादा जल्दा जल्दी जल्दी पहले हम ग्र्युक्ट एक स्क्वायर और है जिसका है जसे है और उसमें से हम क्या कर रहे हैं कि एक हैं never कट करने के बाद जो एस प्लेट वश रहा है वह है वोन ट्रेंगल के एपक्स पे एकिलिव्रियम में थी का व्यां को पता करना है हम कितना एडिया का सबसे पहले तो पूट किये है कि स्कॉायर का एडिया निकाल लिए तो इसकॉयर का सेंट्राइड निकाल लिए एक्स कॉडिनेट और वाइक कोडिनेट तो पूट कर दिये जब पूट किये तो हमको पदा चला जा एक एक्वेशन बनके आ रहा है जो एक्वेश के टर्म में है जो एक्वेश के टर्म में है ठीक है और हमको क्वेशन में दिया गया है कि जो ट्रिंग यौट का एपक्स है वही जो है अगर वाहां से सँस्पेंट करने हैं तो यह पता चला जब यह हो गया तो हम क्या किए y bar की जगाय h पूछ कर दिए और equation को solve करने के बाद हमको h का 2 value आया तो उसके बाद हम figure से conclude किये तो पता चला figure को देखे और दल किये तो पता चला कि 1 h का value वो square के बहार आ रहा है तो वो value applicable नहीं होगा और दूसरा value वो square के अंदर आ रहा है जब यह acceptable है तो फिर हम एच पता चल गया बी पहले से हमको मालूम है एक मीटर तो महां से एरिया निकाल सकते हैं तो थैंक यू इस वीडियो लेक्चर में इतना ही नेक्स वीडियो लेक्चर में एक और प्वेस्टन सॉल्ब परेंगे वह भी सेंट्राइड फे लेकिन कुछ अलग ही होगा ठीक है तो इस क्लास में इतना ही थैंक यू थैंक यू जब श्र में एक्चर में एक्चर में एक्पिवार्ण को रिंगे कि आफ बहा हुआए लेंगे प्वेश्टन के दिटक्स थैंक यू जब प्रियां को रिंगा कि इतना ही अले दून में एक जब दो भीडियो खितना हैंक यूल भीज़ जब दिशरों थारों गूलावन है झाल झाल झाल